नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल eye india और मैं बबीता सिंह गौर। दर्शकों के अभिवादन के साथ शुरू करते हैं eye india का खास शो खबरनामा। सुर्खियों वाले खबरनामे का आगाज सीतापुर और लखीमपुर की बड़ी खबरों के साथ करेंगे, फिर आपको प्रदेश की महत्वपूर्ण खबरों से भी कराएंगे रूबरू। आज के खबरनामे में सबसे पहले बात करेंगे गन्ना विकास समिति चुनाव में सपा भाजपा ने एक दूसरे पर जड़े आरोप, कोर्ट पहुंचा दो समितियों का मामला। और बात होगी सदना में निर्माणाधीन आरआरसीसी सेंटर का जांच टीम ने किया निरीक्षण। फिर बात करेंगे करीब तीन साल बाद पहली बार ब्लॉक पहला में संपन्न हुई बोर्ड बैठक। और खबरनामे के अंत में बात करेंगे आखिरकार सांसद को करानी ही पड़ी अपनी जमानत। लेकिन पहले नजर सुर्खियों पर। गांधी जयंती पर डीएम दस ग्राम प्रधानों को करेंगे सम्मानित। भारत सरकार की टीम ने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कमलापुर में परखी स्वास्थ्य सेवाएं। सीतापुर में अतिक्रमण हटाने गए बाबा के बुलडोजर पर हुआ हमला। संयुक्त जांच कमेटी का निरीक्षण जारी, प्रपत्र न दिखा पाने पर क्लिनिक संचालक पर लगी रोक। अब डायना और सुलोचना की मदद से पकड़ा जाएगा आदमखोर बाघ। लखीमपुर खीरी की एरा गन्ना विकास समिति ने निर्विरोध चुने गए 246 डेलीगेट्स। मौसम विभाग ने आगामी तीन दिनों के लिए जारी किया भारी बारिश का अलर्ट। अब यूनिफॉर्म में नजर आएंगे लेखपाल, अमीन और राजस्व निरीक्षक। खबरों की शुरुआत सीतापुर की खबरों से करेंगे। सीतापुर में हो रहे गन्ना विकास समिति के चुनाव के दौरान शुक्रवार को दूसरे दिन भी बवाल हुआ। किसान सहकारी चीनी मिल महमूदाबाद में काउंटर से पर्चे न दिए जाने पर सपा कार्यकर्ताओं ने काउंटर घेरते हुए हंगामा काटा। मौके पर पहुंचे पूर्व मंत्री नरेंद्र सिंह वर्मा, सेवता से पूर्व विधायक महेंद्र सिंह झीन बाबू ने डेलीगेट चुनाव के लिए नामांकन पत्र न दिए जाने का आरोप लगाया। हंगामा और नारेबाजी होते देख कर्मचारियों ने गन्ना भवन में ताला जड़ दिया। दूसरी तरफ पूर्व मंत्री नरेंद्र सिंह वर्मा और सीओ महमूदाबाद दिनेश चंद्र शुक्ला के बीच काफी देर तक बहस भी हुई। बवाल बढ़ता देख भारी पुलिस बल तैनात कर दिया गया। ब्लॉक गोंदलामऊ क्षेत्र के कस्बा सदना में निर्माणाधीन आरसीसी सेंटर का सत्यापन डीडीओ हरिश्चंद्र प्रजापति सहित नामित टीम ने किया। दरअसल सेंटर निर्माण में हो रही अनियमितताओं की शिकायत मिश्रिख से भाजपा सांसद अशोक रावत ने डीएम को पत्र भेजकर की थी। निरीक्षण के दौरान डीडीओ ने नींव खुदवाकर देखी टीम और पाइप का चादर एस्टीमेट के हिसाब से नहीं पाया गया। यही नहीं, अन्य ग्राम सभा के मजदूर काम करते पाए गए, जमीन की श्रेणी भी गलत पाई गई। टीम ने खारिज हो चुके पैसों को लेकर सचिव बलबीर को फटकार भी लगाई। टीम में डीडीओ के अलावा एसडीएम मिश्रिख, सहायक अभियंता, ग्रामीण अभियंत्रण विभाग शामिल रहे।
गुरुवार रात से रुक रुक कर हो रही कहीं तेज कहीं कम बारिश से गन्ना सहित धान सभी फसलों को पानी मिल गया। जो किसान अपनी फसल को सिंचाई करने की तैयारी कर रहे थे उनकी इच्छा इंद्रदेव ने पूरी कर दी। ब्लॉक गोंदलामऊ क्षेत्र के ग्राम नरसिंहौली निवासी प्रगतिशील किसान शीश त्रिवेदी ने बताया कि अभी तक इस बारिश से किसी फसल को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। सभी फसलों के लिए यह बारिश फायदेमंद है। अगर तेज हवा चलेगी तो फसल गिर सकती है। जिला कृषि अधिकारी मंजीत कुमार ने बताया कि अभी तक बारिश सभी फसलों के लिए वरदान है, हवा चली तो नुकसान हो सकता है। बीते 12 घंटे से अधिक समय हो रही बारिश से धान फसल में कंडुआ उर्फ हल्दिया और रस चूसक कीट का प्रकोप हो सकता है। कृषि विज्ञान केंद्र कटिया के वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर दयाशंकर श्रीवास्तव ने बताया कि धान में हल्दिया दिखने पर किसान प्रोपिकोनाजोल का छिड़काव करें। अगर धान में रस चूसक कीट दिखे तो इमीडा क्लोरोपिट का छिड़काव मौसम साफ होने पर कर दें। उन्होंने किसानों को सलाह दी कि दलहन, तिलहन, सब्जियों वाले खेत में जल भराव न होने दें, फसलों की निगरानी करते रहें। अगर कोई समस्या उत्पन्न हो तो कृषि विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिकों से संपर्क कर समाधान कराएं। लंबे इंतजार के बाद आखिर ब्लॉक पहला में शुक्रवार को बोर्ड बैठक संपन्न हुई। ब्लॉक पहला की बोर्ड बैठक में सीतापुर से कांग्रेस सांसद राकेश राठौर भी मौजूद रहे। दरअसल ब्लॉक पहला में पिछली बोर्ड बैठक संपन्न न हो पाने से सांसद राकेश राठौर धरने पर बैठ गए थे। बता दें, ब्लॉक पहला में बीते तीन वर्षों से कोई बोर्ड बैठक संपन्न नहीं हो पाई, जिसकी वजह से क्षेत्र के विकास कार्य ठप पड़े रहे। ब्लॉक पहला में सपा से रावेंद्र उर्फ अजय यादव ने भाजपा के प्रवीण कुमार वर्मा को एक वोटों से शिकस्त देकर चुनाव जीता। शुक्रवार को इक्यासी बीडीसी, चौवन ग्राम प्रधान और दो जिला पंचायत सदस्यों के साथ बोर्ड बैठक संपन्न हुई। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर छह थानों की पुलिस मौजूद रही। बैठक में सांसद राकेश राठौर, महमूदाबाद विधायक आशा मौर्य, विधायक के पुत्र आशीष मौर्य ने भी भाग लिया। इस मौके पर BDO Vikas Kumar Singh, ADO AG Rajkumar, Vivek Kumar, Jai Sundar Lal Verma, पशु चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर विनीत कुमार, पूर्ति निरीक्षक के के सिंह, अनुपम ममता तिवारी, उद्योग व्यापार मंडल अध्यक्ष अनिल यादव मौजूद रहे। विकासखंड महमूदाबाद में भी बोर्ड बैठक शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न हुई। बैठक की अध्यक्षता ब्लॉक प्रमुख मुकेश वर्मा ने की। बैठक में सीएससी अधीक्षक डॉक्टर आशीष वर्मा ने संचारी रोग नियंत्रण के संबंध में जानकारी दी। प्रधानमंत्री आवास योजना, मुख्यमंत्री आवास योजना के बारे में विस्तार से बताया गया। बैठक में ग्राम पंचायत अधिकारी एसबी सिंह, हरेंद्र आशीष यादव, ब्रजेश यादव मौजूद रहे। यूपी की सीतापुर के 10 ग्राम पंचायतों के प्रधानों को जिला अधिकारी अभिषेक आनंद गांधी जयंती के अवसर पर सम्मानित करेंगे। दरअसल जिले की 10 ग्राम पंचायतें टीबी मुक्त घोषित की गई हैं। इन्हीं ग्राम प्रधानों को जिला अधिकारी द्वारा सम्मानित किया जाएगा। सीएमओ डॉक्टर हरपाल सिंह ने बताया कि पंचायतों को टीबी मुक्त की घोषणा से पहले कई मानकों पर जांच की गई है। जिला क्षय रोग अधिकारी डॉक्टर मनोज देशमंड ने बताया कि 1601 ग्राम पंचायतों में से 10 ग्रामों को टीबी मुक्त कर लिया गया है।
टीबी मुक्त होने वाली ग्राम पंचायतों में ब्लॉक हरगांव की पीतपुर, ब्लॉक कसमंडा की चौड़िया, महमूदाबाद की नबीगंज शामिल है। इसके अलावा ब्लॉक परसेंडी की उमरिया खानपुर, रामपुर मथुरा की सरैया मसूदपुर, सकरन की पचदेवरा, खैराबाद की सिपाह, परसेहरा कला और ब्लॉक पहला की दिल्ली, आगरा एवं कनारी ग्राम पंचायत को टीबी मुक्त घोषित किया गया है। अब बात eye india पर प्रसारित खबर के असर की। खबर प्रसारण के बाद जागे जिम्मेदारों ने सड़क की मरम्मत कराने के साथ खुले होल को ढकने का काम शुरू कर दिया है। शहर के लालबाग चौराहे से आंख अस्पताल की तरफ जाने वाली सड़क पर एक बड़े और गहरे गड्ढे से जुड़ी खबर को eye india ने प्रसारित किया था, जिसके बाद नगर पालिका सीतापुर ने संज्ञान लिया। शुक्रवार को नगर पालिका प्रशासन की तरफ से खुले पड़े गहरे गड्ढे को बंद करने का काम शुरू कर दिया गया है। बता दें, अतिक्रमण हटाओ अभियान के अंतर्गत उस रोड पर प्रशासन द्वारा की गई कार्रवाई के बाद से यह खुला गड्ढा दुर्घटना को दावत दे रहा था। विदा हो रहे मौसम के दौरान हुई बारिश में कच्ची दीवार गिरने से एक परिवार के दो लोग गंभीर रूप से घायल हुए। थाना कमलापुर क्षेत्र की ग्राम पंचायत बेहड़ा बैकुंठपुर मजरा गवैया के रहने वाले रशीद की कच्ची दीवार अचानक गिर गई। दीवार गिरने से रशीद और महताब को गंभीर चोटें आई हैं। परिजनों ने उन्हें आनन फानन में अस्पताल पहुंचाया। चिकित्सकों के मुताबिक अस्पताल में इलाज शुरू होने से पहले ही महताब की सांसें थम गईं। लहरपुर ब्लॉक का संसाधन केंद्रों पर शिक्षकों का चार दिवसीय प्रशिक्षण संपन्न हुआ। निपुण भारत मिशन को सफल बनाने के लिए शिक्षकों को प्रशिक्षण के दौरान शैक्षिक गतिविधियों की जानकारी दी गई। समापन के समय एआरपी सुरेश कुमार ने कहा कि प्रशिक्षण प्राप्त कर शिक्षक अपने स्कूलों में बच्चों को सभी विषयों में दक्ष बनाएं। इस मौके पर प्रशिक्षक अनवर अली, पुष्पेंद्र मौर्य, संदीप कुमार वर्मा, सरोज कुमार वर्मा, मोहम्मद असद, सौरभ शुक्ला, ध्रुव कुमार वाजपेयी मौजूद रहे। ब्लॉक मछेटा के जिस सभागार में बैठकें आयोजित होती वह सभागार मौजूदा समय में अपनी बदहाली पर आंसू बहा रहा है। दरअसल इस सभागार की छत काफी जर्जर हो चुकी है। कर्मचारियों के मुताबिक मामूली बारिश में ही सभागार की छत से पानी टपकने लगता है। ऐसे में बारिश के दौरान सभागार में बैठने की जगह ही नहीं रह जाती है। जर्जर भवन में बैठकें करने से कर्मचारी और बीडीसी डरते रहते हैं। लहरपुर के उदासीन आश्रम संगत में पितृपक्ष की दसवीं तिथि पर भंडारा किया गया। भंडारे का शुभारंभ श्री चंद्र भगवान की पूजा अर्चना, आरती और अरदास से हुआ। मुख्य व्यवस्थापक पंकज यादव, अखिलेंद्र प्रताप, उमेश मल्होत्रा, रामानंद अवस्थी, हरीश रस्तोगी, रघुवंश अवस्थी सहित तमाम श्रद्धालु मौजूद रहे। कस्बा अटरिया की पुरानी बाजारें इस बार शारदीय नवरात्र में छठा मां दुर्गा पूजा महोत्सव मनाया जाएगा। महोत्सव की शुरुआत तीन अक्टूबर को होगी। ग्यारह अक्टूबर तक मनाए जाने वाले महोत्सव में विविध कार्यक्रम होंगे। आयोजन समिति के अध्यक्ष अभिषेक शुक्ला ने बताया कि बारह अक्टूबर को विशाल भंडारा होगा। इस मौके पर पुजारी सुशील मिश्रा, पंडित जितेंद्र मिश्रा, पंडित सुरेश अवस्थी सत्संग लाभ प्रदान करेंगे।
परिवहन विभाग की सेवाओं का लाभ अब घर बैठे लिया जा सकेगा। विभागीय सेवाओं के लिए एआरटीओ कार्यालय के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। सीतापुर की एआरटीओ प्रशासन माला वाजपेयी ने बताया कि वाहन स्वामी अपने वाहनों को फिटनेस प्रमाण पत्र समाप्त होने के 45 दिन पहले घर बैठे आवेदन कर सकेंगे। फिटनेस कराने पर नए प्रमाण पत्र की वैधता पुराने फिटनेस प्रमाण पत्र की समाप्ति के बाद ही शुरू होगी। उन्होंने बताया, वाहन स्वामी घर बैठे अपने वाहन पर दर्ज मोबाइल नंबर को भी बदल सकेंगे। परिवहन विभाग के अधिकृत मोबाइल ऐप ऐप एम परिवहन पर वाहन के लोन और चालान की जानकारी भी देखी जा सकेगी। लहरपुर कोतवाली क्षेत्र के ग्राम केसरीगंज में दरवाजे पर बंधी गाय की बछिया पर गुरुवार रात अज्ञात जंगली जानवर ने हमला किया। जंगली जानवर के हमले से बछिया बुरी तरह घायल हुई। गनीमत रही कि बछिया के पड़ोस में ही गाय थी, जिसने जंगली जानवर को दौड़ाया तो वह भाग गया। सुबह ग्रामीणों ने बछिया को घायल देखा, उन्होंने पशु चिकित्सक को जानकारी दी, जिसके बाद विभाग के डॉक्टर और कर्मचारी ने गांव पहुंचकर बछिया का इलाज किया। घटना के संबंध में उप वन क्षेत्राधिकारी हरीश श्रीवास्तव ने बताया कि टीम को मौके पर भेजा गया था। आवारा कुत्तों के द्वारा बछिया पर हमला कर घायल किया गया था। राजा टोडरमल स्मारक समिति राजस्व सुरक्षा सेवा दल के कार्यकर्ताओं ने संजय दिवस मनाकर महाभारत शासनकाल के संजय की जयंती मनाई। कार्यकर्ताओं द्वारा राहगीरों को फल वितरित किए गए। इस मौके पर संस्थापक अध्यक्ष संजय पुरी, संजय गुप्ता, संजय शुक्ला, संजय मिश्रा, संजय दीक्षित, संजय राठौर के अलावा शिवनाथ मिश्रा, संतोष कुमार राव, सूरज चौधरी आदि मौजूद रहे। नगर महमूदाबाद स्थित सीता इंटर कॉलेज में पर्यावरण एवं जल संरक्षण गोष्ठी संपन्न हुई। जिला संयोजक ऋतुराज सिंह व सचिव सुशील शुक्ला ने गोष्ठी में पर्यावरण और जल संरक्षण को लेकर महत्वपूर्ण जानकारियां साझा की। गोष्ठी में ज्येष्ठ उपाध्यक्ष रामकिशोर मिश्रा, विद्यार्थी परिषद के रूपेश अवस्थी, कुलदीप सहित विद्यार्थी मौजूद रहे। बेहटा तंबौर इलाके में बारिश के बीच बिजली की आपूर्ति बाधित हो गई। लगातार बारिश के चलते मेन लाइन में कई स्थानों पर फॉल्ट आ गई, जिसे दूर करने में बिजली कर्मचारियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। अवर अभियंता आकाश वर्मा ने बताया कि खराब मौसम की वजह से बिजली की आपूर्ति बाधित हुई है। कर्मचारी फॉल्ट दूर करने का प्रयास कर रहे हैं। भारत सरकार की टीम ने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र कमलापुर का निरीक्षण किया। टीम में शामिल सुधा यादव, रणधीर सिंह ने इमरजेंसी वार्ड लैब पर्चा काउंटर उपस्थित रजिस्टर स्टाफ रजिस्टर का अवलोकन किया। परिसर में सफाई पर अधीक्षक डॉक्टर राजीव वर्मा की सराहना की। निरीक्षण के दौरान CMO doctor Harpal Singh, doctor Neeraj Lata, Kohinoor Singh, pharmacist KB Singh मौजूद रहे। सीतापुर में गन्ना विकास समिति का चुनाव माहौल हर रोज गर्माता जा रहा। शुक्रवार को दूसरे दिन भी सपा नेताओं ने भाजपा पर गंभीर आरोप जड़े, जबकि भाजपा ने भी सपा पर पलटवार किया। बता दें, महमूदाबाद में पूर्व मंत्री नरेंद्र सिंह वर्मा और पुलिस अधिकारियों के बीच काफी बहस हुई। गुरुवार को भी पहले दिन आनंद भदौरिया, लहरपुर विधायक अनिल वर्मा सहित कई सपा नेताओं ने भाजपा पर चुनाव में गड़बड़ी का आरोप जड़ा था। उधर महोली और बिस्वा समिति का मामला हाईकोर्ट तक जा पहुंचा है। सपा द्वारा जड़े जा रहे आरोपों के बीच भाजपा जिला अध्यक्ष राजेश शुक्ला ने सपा नेताओं को नसीहत देते हुए कहा कि सपा नेताओं को अपने गिरेबान में झांक कर देखना चाहिए। सपा शासनकाल में तो गन्ना समितियों के चुनाव में गोलियां चली थी, जबकि योगी राज में बिना विवाद के गन्ना समितियों का चुनाव हो रहा है। विस्तृत खबर देखने के लिए आप eye india देखें। कांग्रेस नेता राहुल गांधी को जवाब देने के लिए अब दलित समाज के बीजेपी सांसद मैदान में उतरे हैं। भाजपा सांसद अरुण सागर ने बैंड बाजों वाले को नेम प्लेट लगाने और राहुल गांधी पर बड़ा बयान दिया है। शाहजहांपुर से सांसद अरुण सागर ने सीतापुर में राहुल गांधी पर पलटवार करते हुए कहा कि विदेश में जाकर राहुल गांधी देश की छवि धूमिल कर रहे हैं। वह भाजपा जिला कार्यालय पर आयोजित प्रेस वार्ता में पहुंचे थे। मंत्री गुलाब देवी के बैंड बाजे वालों के लिए नेम प्लेट, नेम प्लेट लगाने वाले बयान का सांसद अरुण सागर ने समर्थन किया। विस्तृत खबर देखने के लिए आप eye india देखें। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, आप देखते रहिए खबरनामा। अतिक्रमणकारियों में दहशत पैदा करने वाले बाबा के बुलडोजर पर सीतापुर में हमला हो गया। अतिक्रमण हटाने पर गए बाबा के बुलडोजर पर ऐसा हमला हुआ कि बुलडोजर चालक का सिर लहूलुहान हो गया। दरअसल कोतवाली देहात क्षेत्र के अंतर्गत सिटी स्टेशन के निकट अवैध कब्जा हटाने बुलडोजर पहुंचा था। हालांकि तालाब की जमीन पर बनी अवैध दीवार को बुलडोजर ने ध्वस्त कर दिया, लेकिन भगवानपुर में चक्कर के घर के पास सड़क पर झोपड़ी डालकर रह रहे लोगों को जब हटाने का प्रयास किया गया तो ईंट और पत्थर से उन लोगों पर हमला कर दिया गया, जिससे एक पत्थर बुलडोजर चालक के सिर पर जा लगा और सिर फूट गया। फिलहाल तहसील प्रशासन ने झोपड़ी डाल रह रहे लोगों के तीन दिन का समय खाली करने के लिए दिया है। सदर तहसील इलाके की ग्राम पंचायत नेरी पहुंचकर जिला अधिकारी अभिषेक आनंद ने भाइयों और बेटों के बीच उत्पन्न हुए विवाद की हकीकत समझी। डीएम ने तीनों पक्षों को बुलाकर मामला निपटाने के निर्देश दिए। दरअसल विवाद के चलते 35 बीघे खेत में कोई फसल नहीं बोई जा रही है। इसे लेकर आईजीआरएस के जरिए शिकायत दर्ज कराई गई थी। इसी शिकायत का समाधान करने के लिए डीएम ग्राम पंचायत नेरी पहुंचे थे। जिलाधिकारी ने एसडीएम अभिनव यादव को मामला जल्द निस्तारित करने के निर्देश दिए हैं। जिलाधिकारी द्वारा गठित की गई संयुक्त जांच कमेटी द्वारा अवैध मेडिकल स्टोर और अस्पताल संचालकों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। शुक्रवार को उप जिलाधिकारी अंजलि सिंह, अपर मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अनुज श्रीवास्तव ने महोली में मुकुंद क्लिनिक का आकस्मिक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान डॉक्टर आकाश कुमार द्वारा किसी जगह दूसरी जगह मरीजों की जांच करते पाए गए। टीम द्वारा दस्तावेज मांगे जाने पर कोई दस्तावेज प्रस्तुत नहीं किए जा सके, जिसके बाद क्लिनिक के संचालन पर रोक लगा दी गई है। संचालक को सोमवार तक दस्तावेज प्रस्तुत करने के निर्देश दिए गए हैं। इसके बाद टीम ने सीएससी महोली का भी निरीक्षण किया।
श्री राष्ट्रीय राजपूत करनी सेना में किंधौलिया निवासी पुष्पेंद्र प्रताप सिंह को सिधौली विधानसभा क्षेत्र का प्रभारी नियुक्त कर ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। जिला अध्यक्ष अशोक कुमार सिंह ने नियुक्त पत्र भेजकर उनसे अपेक्षा की है कि वह संगठन को मज़बूत बनाने का काम करेंगे। राजकीय रेलवे पुलिस के उप उपाधीक्षक ऋषिकेश यादव ने जीआरपी थाने का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान शास्त्रागार, मेस, बैरक आदि की जानकारी ली। फोर्स के साथ प्लेटफॉर्म, ट्रेन, ओवरब्रिज पर भ्रमण और चेकिंग कर रेलवे ट्रैक की सुरक्षा को भी देखा। उन्होंने पुलिस कर्मियों को सतर्क रहते हुए संदिग्ध व्यक्तियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा की सार्वजनिक उपक्रम एवं निगम संयुक्त समिति की तृतीय उप समिति के अध्ययन भ्रमण का कार्यक्रम निरस्त हो गया है। विशेष सचिव ब्रजभूषण के मुताबिक यह भ्रमण कार्यक्रम सीतापुर, लखीमपुर खीरी, श्रावस्ती, बहराइच, गोंडा में अधिसूचना जारी होने के कारण निरस्त कर दिया गया है। स्वच्छता पखवाड़े का शुभारंभ मुख्य विकास अधिकारी निधि बंसल ने विकास भवन परिसर में झाड़ू लगाकर किया। निधि बंसल ने बताया कि स्वच्छता संस्कार, स्वच्छता थीम पर आधारित स्वच्छता ही सेवा पखवाड़ा 2 अक्टूबर तक मनाया जाएगा। इस मौके पर डीपीआरओ निरीश चंद साहू, डीडीओ हरिश्चंद्र प्रजापति, जिला समाज कल्याण अधिकारी हर्ष मवार, जिला कृषि अधिकारी मंजीत कुमार सहित विकास भवन के अधिकारी मौजूद रहे। कसमंडा स्टेट के कुंवर दिनकर प्रताप सिंह ने सीतापुर से कांग्रेस सांसद राकेश राठौर को अंगवस्त्र भेंट कर स्वागत किया। सीतापुर सांसद राकेश राठौर शुक्रवार को कमलापुर पहुँचे। इस दौरान सांसद ने कुंवर दिनकर प्रताप का विगत चुनाव के दौरान असीम स्नेह और अपनत्व भाव से हर संभव मदद करने के लिए आभार व्यक्त किया। स्वागत सम्मान के दौरान शिवमोहन यादव सहित कई लोग मौजूद रहे। और अब खबरें जनपद लखीमपुर खीरी से। यूपी में लखीमपुर खीरी के आदमकोर बाघ को पकड़ने के लिए वन विभाग ने अब खास रणनीति बनाई है। वन विभाग अब दुधवा नेशनल पार्क से डायना और सुलोचना नाम की दो हथनियों की मदद लेगा। दरअसल मोहम्मदी वन रेंज में आदमखोर बाघ का आतंक पर्याय बन चुका है। यह बाघ विभाग के चंगुल में नहीं आ रहा है। कई जगह पिंजरा लगाए जाने के बाद पकड़ से दूर है। ऐसे में विभाग ने डायना और सुलोचना की मदद लेने का प्लान बनाया। डीएफओ संजय बिस्वाल के मुताबिक हथनियों की मदद से बाघ की सटीक लोकेशन पता चल सकेगी। स्वच्छता ही सेवा अभियान के अंतर्गत राजा प्रताप विक्रम शाह इंटर कॉलेज के विद्यार्थियों ने रैली निकाली। रैली को एसडीएम राजीव निगम, चेयरमैन मोहम्मद कयूम ने झंडी दिखाकर रवाना किया। एसडीएम ने विद्यार्थियों को प्रेरित करते हुए कहा, स्वच्छता हमारे जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। इस दौरान प्रधानाचार्य मदन गोपाल वर्मा, सुरेंद्र सिंह, हरिओम मौजूद रहे। छोटी काशी के नाम से विख्यात गोला गोकर्णनाथ में काव्य कुंभ का शुभारंभ धौरहरा सांसद आनंद भदौरिया, खीरी सांसद उत्कर्ष वर्मा ने किया। बुजुर्ग कवि मुरलीधर त्रिपाठी अनजान ने कार्यक्रम स्थल द्वार का उद्घाटन किया, जिसके बाद प्रोफेसर बिशंबर शुक्ला ने प्रथम कवि के रूप में काव्य पाठ किया। प्रथम पाली में गोला से कनक तिवारी, उमाशंकर शशिकांत, गंगा शेखर शर्मा सहित तमाम कवि शामिल हुए।
सहकारी गन्ना विकास समिति में चल रही डेलीगेट निर्वाचन प्रक्रिया के बीच गोला गन्ना सोसाइटी में सात सौ इक्यावन डेलीगेट चुने जाने हैं। एक लाख सत्रह हजार दो सौ पंचानबे मतदाता ग्यारह संचालकों का भी चुनाव करेंगे। डेलीगेट के लिए नामांकन पत्रों को दाखिल करने के लिए भीड़ लगी रही। लखीमपुर खीरी जनपद की पलिया तहसील में रामलीला के कार्यक्रम की रूपरेखा बनाई गई। तीन अक्टूबर को रामलीला की शुरुआत करने की जानकारी आयोजक मंडल ने दी। बता दें, रामलीला नेपाल बॉर्डर पर स्थित पलिया क्षेत्र में काफी लोकप्रिय है। गन्ना विकास समिति तेरह के लिए नामांकन पत्रों की जांच पूरी कर ली गई है। आरओ आलोक शुक्ला ने बताया कि दो सौ छियालीस डेलीगेट्स निर्विरोध चुन लिए गए हैं। एक सौ छियालीस पदों पर चुनाव होगा। उनतीस नामांकन पत्र निरस्त किए गए हैं। इस दौरान खमरिया थाना प्रभारी विवेक उपाध्याय, ईशानगर देवेंद्र कुमार पुलिस बल के साथ मुस्तैद रहे। पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर अटेवा पेंशन बचाओ मंच के बैनर तले कर्मचारियों ने हुंकार भरी है। कर्मचारियों ने आक्रोश मार्च करने के बाद प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन सौंपा। जिला संयोजक विश्वनाथ मौर्य ने कहा कि एनपीएस शेयर मार्केट आधारित पेंशन व्यवस्था कर्मचारियों अधिकारियों के लिए अभिशाप है। आक्रोश मार्च में कोषाध्यक्ष राजेश कुमार पांडे, मंत्री संदीप वर्मा, शैलेंद्र मिश्रा, सतीश वर्मा, अनिल वर्मा, राकेश मिश्रा, फरमान अली, डॉक्टर अनिल वर्मा सहित सैकड़ों कर्मचारी शामिल हुए। और अब खबरें उत्तर प्रदेश से। प्रदेश की खबरों में सबसे पहले शुरुआत करते हैं मौसम से जुड़ी बड़ी खबर की। यूपी के अधिकतर जिलों में शुक्रवार को कहीं कम कहीं जोरदार बारिश हुई। बारिश के दौरान कई जगहों पर हवाएं चलने से नुकसान भी हुआ। भारी बारिश के आसार को देखते हुए मौसम विभाग ने तीन दिनों के लिए अलर्ट भी जारी किया है। विभाग के मुताबिक यूपी के सीतापुर, लखीमपुर खीरी, अयोध्या, बहराइच, प्रयागराज, देवरिया सहित करीब बावन जनपदों में भारी बारिश के बीच आकाशीय बिजली गिर सकती है। लगातार हो रही बारिश के दृष्टिगत सीएम योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों को निर्देशित किया है कि बारिश के दौरान राहत कार्यों को सुचारू रूप से संचालित करने के निर्देश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दिए हैं। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों से कहा, वह क्षेत्र का भ्रमण कर राहत कार्यों पर नजर रखें। आपदा से भी जनहानि के लिए प्रभावित परिवारों को उचित सहायता राशि भी अविलंब प्रदान की जाए। मुख्यमंत्री ने पशुहानि के मामले में भी पशुपालकों को तत्काल उचित वित्तीय सहायता प्रदान किए जाने के निर्देश दिए हैं। अब बात उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती से जुड़े मामले की। बड़ी खबर से उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों का इंतजार लंबा होता जा रहा हुआ इसलिए क्योंकि पिछली तेईस सितंबर को इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में कोई सुनवाई ही नहीं हो सकी थी। सुनवाई के लिए अब पंद्रह अक्टूबर की तिथि तय की गई है। जज के न होने की वजह से सुनवाई टाल दी गई। ऐसे में आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों में भी निराशा है। इनका नेतृत्व कर रहे अमरेंद्र पटेल के मुताबिक इससे जुड़ी एक नई रिट पर सुनवाई प्रस्तावित है। अब बात करेंगे राजस्व विभाग के कर्मचारियों के लागू होने वाले निर्देश की। दरअसल अब लेखपाल, अमीन और राजस्व निरीक्षकों को भी यूनिफॉर्म पहननी होगी। उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग ने अधिकारियों और कर्मचारियों को यूनिफॉर्म पहनने के साथ परिषद का प्रतीक चिन्ह लगाने व कार्यालय में रखने की सलाह दी है, जिसके क्रम में लेखपाल, अमीन, राजस्व निरीक्षक, नायब तहसीलदार को सफेद शर्ट, फॉर्मल ब्लेजर आदि में बाईं जेब पर प्रतीक चिन्ह लगाना होगा।
इस खबर में बात होगी भेड़िए के बाद तेंदुए के दहशत की। यूपी के बहराइच में भेड़िए के बाद अब तेंदुए के आतंक से ग्रामीण खौफजदा है। गुरुवार देर रात को तेंदुए ने दो गांवों में हमला कर बालिका और किसान को घायल कर दिया। बताया जाता है धर्मापुर रेंज के हरखापुर गांव में तेंदुए ने किसान मधुसूदन पर हमला कर उसे घायल किया। गनीमत रही कि 35 वर्षीय किसान ने संघर्ष कर जान बचाई, जिसे इलाज के लिए खेत से सीएचसी ले जाया गया। दूसरी तरफ सुजौली थाना क्षेत्र के अयोध्यापुरवा में 14 वर्षीय साहिबा को रात में घर के बाहर सोते समय निशाना बनाया गया। बालिका की रोने की आहट से घरवाले जाग गए। इलाज के लिए बालिका को लखनऊ मेडिकल कॉलेज ले जाया गया। डीएफओ बी शिवशंकर के मुताबिक तेंदुए ने अलग अलग गांवों में हमला किया। अब आम जनमानस की कौन कहे, यहाँ तो अधिकारी भी बिजली की चोरी करने में परहेज नहीं कर रहे। यह मामला यूपी के संभल से सामने आया है। संभल में नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी पर बिजली चोरी का आरोप लगा है। दरअसल एसडीओ अजय शुक्ला के नेतृत्व में टीम ने चंदौसी नगर पालिका के ईओ कृष्ण कुमार सोनकर के आवास कैंप कार्यालय पर छापा मारा। इस दौरान ईओ चोरी की लाइट जलाते रंगे हाथों पकड़े गए। दूसरी तरफ ईओ का कहना है कि उन्हें ऐसे मामले की कोई जानकारी नहीं है, जबकि विभाग ईओ के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने की बात कह रहा है। निरीक्षण के दौरान विद्यालय में पाई गई गड़बड़ियों पर बदायूं डीएम ने कड़ी कार्रवाई कर दी है। इस कार्रवाई से शिक्षा विभाग से हड़कंप मचा हुआ है। जिलाधिकारी निधि श्रीवास्तव ने बुझानी ब्लॉक के नौसैरा, उसावा ब्लॉक के प्राथमिक विद्यालय भुंडी का निरीक्षण किया। निरीक्षण में गड़बड़ी पाए जाने पर बीएसए को प्रधानाध्यापक और एक कर्मचारी को निलंबित करने के निर्देश दिए। एंटी करप्शन टीम के आए दिन कहीं ना कहीं हो रही कार्रवाई के बावजूद रिश्वतखोर सुधरने का नाम नहीं ले रहे। ताजा मामला सीतापुर जेल में बंद सपा नेता आजम खान के गृह जनपद रामपुर से सामने आया है। जिले के ग्राम नवाबगंज के रहने वाले किसान दीपक डोभाल राजस्व अभिलेखों में अपने वारिसों का नाम दर्ज कराना चाह रहे थे। आरोप है कि बिलासपुर के लेखपाल कविंदर कुमार द्वारा इसे लेकर घूस मांगी जा रही थी। इससे आज ही जाकर किसान ने एंटी करप्शन टीम से शिकायत कर दी, जिसके बाद टीम ने लेखपाल को गिरफ्तार कर लिया। यूपी के गोंडा शहर को जाम से मुक्त दिलाने के लिए डीएम के आदेश से वाहन चालकों में सनसनी है। दरअसल जिलाधिकारी नेहा शर्मा के आदेश के बाद 10 वाहनों को सीज कर उनसे सवा लाख रुपया जुर्माना वसूला गया। जिला प्रशासन ने विशेष अभियान चलाकर वाहनों के साथ ही ठेला लगाने वालों पर भी प्रभावी कार्रवाई की। जिला अधिकारी के आदेश पर चलाए गए अभियान के बाद से वाहन चालकों और ठेला लगाने वालों की चिंता बढ़ गई है। भाजपा सरकार वीआईपी कल्चर को समाप्त करने की भले ही कोशिशें कर रही, लेकिन पार्टी नेताओं में इसका कोई असर होता नहीं दिख रहा। जनपद बरेली में ठिरैया खेतल टोल प्लाजा पर भाजपा महिला मोर्चा की महामंत्री इसलिए धरने पर बैठ गई क्योंकि उन्हें एक घंटे तक टोल की लाइन में लगना पड़ा। इसे लेकर वह टोल कर्मी से भीड़ गई। बताते हैं, भाजपा नेत्री ने टोल कर्मी पर अभद्रता का आरोप लगाते हुए करीब एक घंटे तक जमकर हंगामा किया। इसके बाद एसओ राजेश बाबू मिश्रा ने समझा बुझाकर भाजपा नेत्री को शांत कराया, तब जाकर जाम समाप्त हुआ।
कहते हैं वक्त करवट लेता रहता है, ऐसा ही हुआ एक मामले में सपा के सांसद के साथ, जिसमें सांसद को आखिरकार जमानत करानी ही पड़ी। दरअसल आचार संहिता के एक मामले में मुरादाबाद से सपा सांसद रुचि वीरा अदालत में पेश हुई। एमपी एमएलए की विशेष कोर्ट में अधिवक्ता की ओर से जमानत का प्रार्थना प्रस्तुत किया गया, जिसके बाद अदालत ने सांसद रुचि वीरा को जमानत दे दी। बता दें, मुरादाबाद से सांसद रुचि वीरा और अन्य के खिलाफ आचार संहिता उल्लंघन का मामला नागफनी थाने में जय शिव मोहन की ओर से दर्ज कराया गया था। सामाजिक चेतना फाउंडेशन न्यास 29 सितंबर को सामाजिक न्याय सम्मेलन आयोजित करेगा। यह आयोजन लखनऊ के कैसरबाग स्थित गांधी वन भवन सभागार में होगा। पूर्व मुख्यमंत्री एवं मंडल आयोग के अध्यक्ष बीपी मंडल की जयंती के उपलक्ष्य में आयोजित सम्मेलन के मुख्य अतिथि तमिलनाडु के डीएमके नेता उदयनिधि स्टालिन होंगे। यह जानकारी इलाहाबाद उच्च न्यायालय के अवकाश प्राप्त न्यायाधीश एवं न्यास के संस्थापक न्यायमूर्ति वीरेंद्र सिंह यादव ने दी। आपने बारातें तो खूब देखी होंगी, तमाम बारातों में शामिल भी होंगे, लेकिन हम आपको योगी राज में एक ऐसी बारात के बारे में बताने जा रहे हैं जिस बारात को उत्तर प्रदेश की पुलिस द्वारा निकाला गया। यह बारात यूपी के जनपद बहराइच में निकाली गई। एसपी वृंदा शुक्ला के दिशा निर्देश में छाछठ आरोपियों की बारात निकाली गई, जिसे देखकर न्यायालय के वकील और आम नागरिक भी आश्चर्यचकित रह गए। बताते हैं, आपराधिक मामलों में न्यायालय द्वारा वारंट जारी होने के बाद यह सभी आरोपी पुलिस को चकमा देकर फरार चल रहे थे। इन सभी वारंटियों को अलग-अलग थाना क्षेत्रों से गिरफ्तार कर मेडिकल कराने के बाद बस से न्यायालय के लिए रवाना किया गया। यह था आज का खबरनामा। आप देखते रहिए eye india. मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।